एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग हीट के बारे में पढ़ेंगे। ये चैप्टर थ्री है और क्लास सेवन की साइंस है। ऐसे आपके स्कूल में बहुत सारे अदर पब्लिकेशंस के बुक चलते होंगे तो आपको लग रहा होगा कि मेरा पब्लिकेशन का बुक यहाँ पे नहीं पढ़ाया जा रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं। एन सी ई आर टी का ऐसा बुक है जिसमें लगभग सारे टॉपिक्स आ जाते हैं। जो भी आपके स्कूल में बुक चल रहे होंगे, प्राची का या फिर अदर कोई साइंस In Depth, तो वो वो सब क्या है कि आप इसमें पढ़ेंगे तो आपको किसी तरह कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, यही चीज़ रहता है, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग हीट के बारे में देख लेते हैं ना। हीट एक्चुअल में होता क्या है, आपको पता होगा वुलन क्लोथ्स के बारे में, ठीक है, जो एनिमल से मिलता है हमको, एनिमल से मिलता है। तो आपको कॉटन क्लोथ्स के बारे में भी पता होगा जो हमको किस चीज़ से मिलता है, प्लांट से मिलता है वो फाइबर, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि जैसे कि ये सब जो हम लोग वुलन क्लोथ्स का पहनते हैं विंटर के समय में, इसलिए कि उससे हमको ठंड रखता है, ठीक है। बाहर ठंड होता है तो हम लोग को गर्म रखता है, सॉरी, ठीक है। वुलन क्लोथ्स हमको गर्म रखता है, हम लोग को पता है, क्योंकि बाहर का जो ठंड है उसको अंदर नहीं आने देता है और अंदर का जो हीट है उसको बाहर नहीं जाने देता है, जिसके कारण हम लोग को गर्मी महसूस होती है। और हम लोग लाइट कलर का क्लोथ पहनते हैं, मतलब हल्का कलर वाला क्लोथ पहनते हैं कब, समर के समय में, ठीक है। इससे हमको कोल्डनेस फील होती है, ठीक है। तो ऐसा हम लोग इसलिए पहनते हैं क्योंकि हम लोग सीज़न के हिसाब से हम लोग ऐसा पहनते हैं, क्योंकि लाइट कलर का क्लोथ बेसिकली लोग नहीं भी जानते फैक्ट इसके बारे में, फिर भी उन लोग पहनते कि नहीं ज़्यादा डार्क कलर का क्लोथ पहनने से गर्मी ज़्यादा फील होती है, लोगों को फील होती है ना, तो उन लोग को पता चल जाता है। उन लोग को फैक्ट पता नहीं कि आखिर एक्चुअल में क्यों हम लोग को डार्क कलर का क्लोथ हम लोग को गर्मी के दिनों, ठंड के दिनों में पहनना चाहिए और लाइट कलर का क्लोथ गर्मी के दिनों में, ये सब ऐसा फैक्ट नहीं पता है, हम अपने से बता रहे हैं आपको। लेकिन फिर भी आ, क्या होता है कि फीलिंग के कारण उनको पता चल जाता है। ये विंटर के समय में क्या होता है ना कि बाहर में आ, मतलब कि घर के अंदर आपको ठंड फील होती है, ठीक है। अगर आप बाहर आते हो तो उस टाइम क्या है कि आपको गर्म फील होती है क्योंकि बाहर में सन होती है। समर के समय में आप घर के अंदर गर्मी फील करते हो, ठीक है। तो तो हम लोग को ये पता कैसे चल रहा है कि कहाँ ठंडा है कहाँ गर्म है, ये सब चीज़ हमको कैसे पता चल पा रहा है कि कहाँ पे ठंडा है कैसे गर्म लग रहा है, कि आपको पता चल रहा है ना, आपको फील हो रहा है कि आपको ठंडा लग रहा है या गर्मी लग रहा है। तो ये सब सारा कुछ हमारे माइंड में आता है क्वेश्चंस वगैरह कि आखिर ठंडा लग रहा है तो क्यों हमको लग रहा है, गर्मी लग रहा है तो क्यों हमको गर्मी लग रहा है। हॉट एंड कोल्ड देखो यहाँ पे अभी डे टू डे लाइफ में हम लोग बहुत सारे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स को देखते हैं जो कि कुछ ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, गर्म होते हैं और कुछ ऑब्जेक्ट ठंडा होते हैं। टी जो होता है वो क्या होता है कि टी हो गया वो हमारा हॉट होता है, आइस जो हो रहा हमारा होता है कोल्ड होता है। यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट दिए गए हैं इस टेबल में जो कि आपको जो यहाँ पे बताया गया कि आइसक्रीम कोल्ड है या कू ठंडा है या गर्म है, तो ये चीज़ आप बेसिकली यहाँ पे कर पाओगे। लेकिन आप फील कैसे करते हो कि वो ठंडा है या गर्म है। कोई भी ऑब्जेक्ट को ज़्यादा अगर गर्म है तो आपको छूना नहीं है उसको, ठीक है।
कोई भी कैंडल फ्लेम हो या फिर स्टोव वगैरह हो तो उसको हैंडल करते टाइम आपको अच्छे से ध्यान रखना है क्योंकि वो ज़्यादा हॉट ऑब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। उससे हमको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, जल सकते हैं हम लोग, ठीक है। हम लोग बहुत सारे ऑब्जेक्ट देखते हैं, अपने अगल बगल देखते हैं कि कुछ गर्म होते हैं और आपको पता है कि कुछ ऑब्जेक्ट जो होते हैं कोल्डर्स होते हैं दूसरे ऑब्जेक्ट के हिसाब से, ठीक है, और कुछ ऑब्जेक्ट क्या होते हैं कि ठंडा होते हैं दूसरे के हिसाब से, दूसरे ऑब्जेक्ट के हिसाब से, ठीक है। तो हम लोग डिसाइड कैसे करते हैं कि वो ऑब्जेक्ट ठंडा है उसके कंपैरिजन में वो ज़्यादा ठंडा है, उसके कंपैरिजन में वो ज़्यादा गर्म है, तो हम लोग को ये सब डिसाइड कैसे करते हैं? तो सिंपली हम कह सकते हैं कि उसको छू कर हम लोग को पता चल जाता है कि छूने से पता चल जाता है कि वो चीज़ ठंडा है या गर्म है या नॉर्मल है, ठीक है। तो ये किसके थ्रू होता है? जो हम लोग टच कर रहे हैं तो टच करने से क्या होता है कि हमारा जो सेंस ऑर्गन्स है, जो हमारे बॉडी पार्ट्स में फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है ना, फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं, जिसमें हमारा एक स्किन भी होता है, स्किन भी हमारा सेंस ऑर्गन्स है। जब हम कोई भी ऑब्जेक्ट को टच करते हैं तो स्किन से टच करते हैं, स्किन से जब टच कर रहे हैं तो स्किन ही आपको सेंस करके बता देता है कि ऑब्जेक्ट ठंडा है या गर्म है। यहाँ पे देखो तीन तरह का वाटर लिया गया है, एक ठंडा होगा, एक गुनगुना पानी है नॉर्मल गर्म, एक ज़्यादा हॉट होगा। तो आप हैंड यहाँ पे रख रहे हो तो ऑब्जर्व करने के बाद पता चल रहा है कि कौन ज़्यादा गर्म है, कौन ज़्यादा ठंडा है और कौन नॉर्मल वाटर है। इस तरीका से हाथ को उसमें डुबाने से हमको पता चल जाएगा, जैसा वाटर होगा उस हिसाब से हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहा है कि उसी चीज़ के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि ठंडा पानी को गर्म पानी को एक साथ मिक्स करके आप आ, ये पानी में डालिए और फिर उसके बाद अपना हैंड को डालिए, फिर राइट हैंड को डालिए, फिर उसके बाद इस तरीक़ा से, मतलब कि बताया जा रहा है कि एक बार उसमें डालिए। तो इससे यहाँ पे ये ऑब्जर्वेशन पता चल रहा है कि आपको ये चीज़ पता चलेगा कि कौन ठंडा है, कौन गर्म है, कौन नॉर्मल वाटर हो गया। तो इससे आपको बस टच करके आप डिसाइड कर सकते हो कि ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट ठंडा है या ये गर्म है या ठंडा है, ठीक है। कभी-कभी हम लोग इसको डिसाइड कर लेते हैं कि then how do you find out how an object really is. A reliable measure hotness or coldness object temperature, temperature measure by the device is called the thermometer. देखो, और इसके, इसके बाद तो हम लोग को तो नॉर्मली हाथ से हम लोग तो छू कर बता रहे हैं कि वो ठंडा है या गर्म है या नॉर्मल है, लेकिन एग्जैक्ट तो उसका हम मेजरमेंट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो एग्जैक्ट मेजरमेंट करने के लिए हमको क्या करना होगा, उसके लिए एक डिवाइस आता है थर्मोमीटर। जो थर्मोमीटर क्या बताएगा आपको, इसके थ्रू आप क्या जान सकते हो कि थर्मोमीटर के थ्रू आप जान सकते हो कोई भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर, कि उसका एग्जैक्ट टेम्परेचर कितना है, ठीक है। ये एक डिवाइस होता है जिसके थ्रू हम एग्जैक्ट और टेम्परेचर किसी भी ऑब्जेक्ट का पता कर सकते हैं, या हम ह्यूमन बॉडी का पता कर सकते हैं, या पानी का पता कर सकते हैं। तो ये सब अलग-अलग थर्मामीटर्स होते हैं जिसके थ्रू हम लोग ये सब जानकारी ले सकते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट कितना ठंडा है, कोई भी ऑब्जेक्ट कितना गर्म है। ओके, अब देखो यहाँ पे मेजरिंग टेम्परेचर, टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए यहाँ पे कुछ दिया गया है। आपने थर्मामीटर को देखे होंगे, लगभग सारे लोग थर्मामीटर देखे होंगे, नहीं भी देखे होंगे आप पिक्चर में आप देख लेंगे। आप उसको देखो, आपके घर में कभी-कभी क्या होता है कि किसी को फीवर हो जाता है तो क्या करते हैं कि थर्मामीटर का यूज़ करते हैं टेम्परेचर को ये मेज़र करने के लिए कि कितना बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, ठीक है। थर्मामीटर क्या करता है कि हमारे बॉडी टेम्परेचर को जो ऐसे थर्मामीटर से जो हम अपने बॉडी टेम्परेचर को नापते हैं तो उसको हम लोग clinicalthermometer बोलते हैं, ठीक है। मतलब कि हम लोग जो बॉडी टेम्परेचर को नापते हैं ना, अपना ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर को नापते हैं या एनिमल्स का बॉडी टेम्परेचर को, तो उस, उस ऐसे थर्मामीटर को हम लोग क्लिनिकल थर्मामीटर्स बोलेंगे। ये डॉक्टर्स थर्मामीटर्स भी आप इसको बोल सकते हैं क्योंकि बेसिकली ये डॉक्टर्स लोग भी यूज़ करते हैं, है ना। तो हमारा क्लिनिकल, जैसे कि आप घर में जो थर्मामीटर आपके घर में होगा वो बेसिकली clinicalthermometer होगा, ठीक है। दो तरह का थर्मामीटर के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, एक लेबोरेटरीज थर्मामीटर के बारे में डिस्कस करेंगे, एक हम लोग clinicalthermometer के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो लेबोरेटरीज थर्मामीटर में क्या डिफरेंसेस होते हैं इससे वो भी हम लोग देखेंगे यहाँ पे। ओके, ये देखो, ये हमारा थर्मामीटर है और इस थर्मामीटर में ये जो आपको लाइनिंग दिखाई दे रहा है ये सब सारा कुछ मरकरी है और मरकरी के थ्रू ही हमको पता चल पाता है कि मेरा बॉडी का टेम्परेचर एग्जैक्ट कितना है। अब इसके बारे में हम लोग डिटेल भी जानेंगे। You had your hand and examine it carefully. If you do not have the thermometer, request a friend to share it with you. A clinical thermometer looks like a that one sun figure. ये फिगर में जो आपको दिया हुआ है इसी तरह से clinicalthermometer आपको दिखाई देता है। और अगर आपके पास थर्मामीटर नहीं है तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ मांग लीजिए और देख लीजिए कैसा होता है। देखो clinicalthermometer क्या होता है ना कि उसमें लंबा और नैरो और यूनिफॉर्म ग्लास ट्यूब होता है, मतलब कि लंबा होगा और पतला सा होगा और एक सतह में होगा, ठीक है, यूनिफॉर्म होगा। Okay, it has a bulb at one end. इसके पास जो लास्ट में देखोगे ये वाला, इसको हम लोग बल्ब बोलते हैं, ठीक है। ये आपका बल्ब हो गया। और अगर हम जिस बल्ब में क्या होता है कि वहाँ पे मरकरी कंटेन किए हुए रहते हैं, ठीक है, और ये मरकरी से ही हमको पता चलता है मेजरिंग एक टेम्परेचर के बारे में कि कितना टेम्परेचर है, ठीक है, जो बल्ब है outside. A small shining thread of mercury can be seen. और जो छोटा सा शाइनिंग थ्रेड होता है, मतलब कि धागा टाइप रहेगा, यहाँ पे मरकरी जो कंटेन किए हुए हैं इसमें धागा टाइप रहता है जो बढ़ता है, ये शाइनिंग टाइप रहेगा, मतलब चमकीला टाइप रहता है मरकरी, और इससे ही पता चलता है जब वो थ्रेड टाइप जाता है ऊपर तो, ठीक है, शाइनिंग के वजह से हमको पता चल जाता है कि वो कितना टेम्परेचर पे जाके रुका हमारे बॉडी टेम्परेचर पे। अगर उसमें आपको थर्मामीटर में आपको मरकरी नहीं दिखाई दे रहा, मरकरी थ्रेड, तो आप अपना थर्मामीटर को रोटेट करो थोड़ा बहुत और उसके बाद आप उसमें देख सकते हो, ठीक है। You will also find a scale on the thermometer. Scale भी आप थर्मामीटर पे देखोगे, जो स्केल में आप घर पे भी जो आपके इंस्ट्रूमेंट में स्केल जो होते हैं ना, जिसमें एक सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर इस तरीक़ा से बताया हुआ रहता है, वही आपका स्केल होता है।
और उसी तरह से इसमें भी रहता है, दिया हुआ मार्किंग किया हुआ रहता है। जो हम लोग स्केल जो यूज़ करते हैं हमारा सेल्सियस स्केल होता है। दो तरह के स्केल्स होते हैं, एक फ़ारेनहाइट होता है, एक हमारा सेल्सियस स्केल होता है। लेकिन ज़्यादातर लोग इस सेल्सियस स्केल के ही यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग डिग्री सेल्सियस से डिनोट करते हैं, ठीक है। और जो हमारा clinicalthermometer होता है ना, उसमें 35 डिग्री सेल्सियस टू 42 डिग्री सेल्सियस तक ही होते हैं। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि 35 हमारे ह्यूमन का बॉडी जो होता है ना तो 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे जाता है, ना तो 42 डिग्री सेल्सियस से ऊपर जाता है, इसीलिए clinicalthermometer इतना ही इसमें दिया हुआ रहता है। ओके, अब हम लोग टेम्परेचर को रीड करना सीखेंगे कि टेम्परेचर को हम कैसे मतलब मार्किंग कर सकते हैं। अगर हम आ, अपने बॉडी टेम्परेचर को मेज़र कर रहे हैं तो हमको कैसे पता चलेगा कि कितना टेम्परेचर हमारे बॉडी टेम्परे बॉडी का है, ठीक है। तो आपको टेम्परेचर को नोट करना होगा, डिफरेंस जो होता है इंडिकेट करता है, जो बड़ा सा मार्क में होता है। और ये भी आपको डिवीज़न भी आपको देखना होगा कि कितना डिवीज़ डिवीज़न किया गया है, मतलब कि उसके बीच में कितना डिवीज़न किया गया है, वो चीज़ आपको वहाँ पे देख लेना होगा। जैसा आप पिक्चर में यहाँ देख लो, ये डिवीज़न किया गया है यहाँ पे इस तरीक़ा से। देखो ये वाला जो है ना आपका यहाँ पे 36 है, 37 है, तो इस तरीक़ा से इसके बीच में जो डिवीज़न किए गए हैं कि यहाँ 36 से 37 के बीच में कितना डिवीज़न है, 1 का डिफरेंसेस है। तो 1 के बीच आने के लिए वहाँ से लाइनिंग भी है जो कि 9 रहते हैं लाइन। अब जैसे कि 36 के यहाँ पे आया, ठीक है, तो आप यहाँ कह सकते हो 36.5 ऐसे डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। तो इस तरीक़ा से डिवीज़न किया हुआ रहता है थर्मोमीटर। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि छोटा सा जो मार्क दिखाई देता है ये मार्क्स के बीच में, अब जैसे कि बड़ा वाला जो मार्क्स होता है जिसको हम लोग 1 डिग्री को रीड करते हैं और टोटल 5 डिवीज़न्स होते हैं उसके बीच में, ठीक है। और उसके बाद एक छोटा सा डिवीज़न होता है जिसको 1 डिग्री हम बोलते हैं, तो 1.5 इक्वल टू अगर हम इसको डिवाइड करते हैं तो हमारा क्या आता है, 0.2 डिग्री सेल्सियस हो जाता है। मतलब थर्मामीटर के बीच में जैसे कि मान के चलो यहाँ 35 डिग्री सेल्सियस होगा, ठीक है, उसके बाद 36 आया, ओके, तो इसके बीच में जो डिवीज़न किया गया है कितना का डिवीज़न किया गया है, एक डिवीज़न किया गया है, ठीक है ना, ये चीज़ यहाँ पे किया गया है, ओके। और फिर क्या करना है कि जब आप थर्मामीटर को यूज़ करें तो उसको अच्छे से थर्मामीटर को वॉश करना है और एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से, और उसको होल्ड करना है अच्छे से, और उसके बाद जर्क देना है, क्योंकि थर्मामीटर ये जो clinicalthermometer होते हैं जब आप बॉडी को बॉडी टेम्परेचर को मेज़र करते हो तो उसके बाद उसका जो लाइनिंग है, जो मरकरी है, ऊपर ही रहता है, नहीं जाता है पीछे, फ्लो बैक नहीं होता है। तो आपको उसके लिए जर्क देना होगा थोड़ा सा, मतलब कि हाथ में लेकर शेक करना होगा ताकि उसका जो थर्मामीटर मरकरी हो पीछे चला जाओ, फिर से किसी अदर बॉडी का आप मेज़रमेंट कर सकते हो, ओके।
और ये इंश्योर करना है आपको कि अगर उसमें थर्टी फाइव डिग्री के नीचे आ गया है या नहीं आ गया। जब बॉडी टेम्परेचर को आप नापने जा रहे हो तब तब भी ऐसा कर लेना है। अगर ऊपर होगा तो, अगर बेसिकली वो थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस पे ही है तो आप वहीं से नाप सकते हो। अब जैसे कि मान चलो हमारा थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस पे नहीं था, थर्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस पे था और आपका बॉडी का टेम्परेचर थर्टी नाइन डिग्री आया, तो यहाँ से हम देख सकते हैं। तो हम लोग को यहीं से ना मेज़र करना होगा, थर्टी सिक्स के बाद thirty seven, thirty eight, thirty nine, मतलब कि तीन डिग्री इंक्रीज़ होगा। अब वही थर्टी फाइव डिग्री दिया हुआ तो थर्टी फाइव से हम एग्जैक्ट मेज़र कर सकते हैं कि हमारा बॉडी का टेम्परेचर ये थर्टी फाइव था तो अभी बेसिकली कितना हमारा बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा है। ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस होता है एक नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर, उससे आगे जाएगा तो आपको फीवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझना होगा। और आपको क्या करना है कि जैसे कि इसको जब जर्क करके पीछे ला दिए थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस पे, अब उसको आपको टंग में रखना है, एक मिनट तक आपको रखे रहना है। उसके बाद फिर उसको बाहर निकाल लेना है। बाहर निकालने के बाद आपको देखना है कि जो मरकरी कहाँ तक एक्सपेंड करके गया। अब वहाँ तक गया तो वहाँ को आपको नोट डाउन कर लेना है कि ये थर्टी सेवन गया है या फिर थर्टी एट गया है या फिर थर्टी नाइन गया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको मेज़र कर लेना होगा, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका बॉडी का टेम्परेचर एग्जैक्ट कितना है। और ये इस तरीक़ा से आपको होल्ड करके रखना है thermometer को, करेक्ट मेथड है, इसके थ्रू आप रीड कर सकते हो बाहर निकालने के बाद। सो यहाँ पे वही चीज़ बताया गया कि जो हर एक पर्सन का जो बॉडी टेम्परेचर होता है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस होते हैं, ठीक है, नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर। इसमें थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। और वही हम लोग नॉर्मल टेम्परेचर बोलते हैं सभी बॉडी टेम्परेचर। जैसे कि ऐसा नहीं कि थर्टी सेवन डिग्री है तो उसमें थोड़ा बहुत आगे पीछे हो गया तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एग्जैक्ट हम लोग यहाँ पे लिया गया है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस और इसको डिज़ाइन किया गया है thermometer को मेज़र करने के लिए, ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए। और इसमें हम आपको बताएँ कि thermometer में, clinicalthermometer में thirty five to forty two degree तक ही क्यों रहता है, इसलिए क्योंकि हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर ना तो फोर्टी टू डिग्री से अबव जाता है ना तो फोर थर्टी फाइव डिग्री से कम होता है, इसके कारण ऐसा होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और दिया हुआ है कुछ कि आपको क्या करना है कि जैसे बॉडी टेम्परेचर के लिए हम लोग को मेज़र करने के लिए दिया गया है ये clinicalthermometer, सिर्फ बॉडी टेम्परेचर। ऐसा नहीं कि आप जाकर कहीं पे आग वगैरह जल रहा तो उसमें रख दिए तो, क्योंकि आग तो ज़्यादा टेम्परेचर होगा ना, तो उसके अगर उसके वजह से आप उसमें जाकर तो आपका thermometer ख़राब हो सकता है। अब हमारा नेक्स्ट है लेबोरेटरीज thermometer. लेबोरेटरीज thermometer क्या होते हैं कि इसमें ये बेसिकली लैब में लोग यूज़ करते हैं, हम लोग के लिए नहीं होता है, ठीक है। इसमें आप यहाँ पे देख सकते हो, इसका भी पिक्चर्स तो नहीं दिए हुए लेबोरेटरी thermometer का। ये आपको यहाँ पे लॉन्ग सा दिखाई दे रहा है, ये आपका लेबोरेटरीज thermometer है। इसमें जो होता है ना बॉडी टेम्परेचर, इसमें बॉडी टेम्परेचर नापने के लिए नहीं होता है। आप इसमें जो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक रहता है। मतलब इसमें बहुत लॉन्ग होते हैं। अब ये थोड़ा सा अगर हम उससे कंपेरिजन करें clinicalthermometer से तो ये ज़्यादा लॉन्ग होता है उसके कंपेरिजन में, ठीक है। और इसमें लोग लैब वगैरह में लोग यूज़ करते हैं जहाँ पे ज़्यादा टेम्परेचर को मेज़र करना पड़ता है, तो इसीलिए उसको उसी टाइप से डिज़ाइन किया जाता है ताकि ज़्यादा टेम्परेचर हो या कम टेम्परेचर हो तो भी उन लोग क्या कर ले, इसको करेक्टली उसको मेज़र कर सके, इसीलिए इसको इस तरीक़ा से डिज़ाइन किया गया है। मतलब कि मिनिमम मैक्सिमम भी हम इसमें जितना मैक्सिमम हो 110 डिग्री सेल्सियस तक आप इसमें मेज़र कर सकते हो और माइनस टेन डिग्री सेल्सियस तक भी मेज़र किया जा सकता है। मतलब हम कह सकते हैं कि जलते आग में भी आप इससे मेज़र कर सकते हो। ये लॉन्गर होता है, ये वाला जो हमारा थर्मोमीटर है clinicalthermometer से ज़्यादा लॉन्ग होता है। और इसमें हम उसके जैसा नहीं होता है जैसे कि हमारा जो clinicalthermometer में आपको जैसे कि इसमें हम डाले हुए हैं तो ये इसका जो इसमें भी मरकरी ही होता है तो एक्सपेंड करेगा। अब उसके बाद जैसे ही निकालोगे तो इसका जो मरकरी है फ्लो बैक हो जाता है, पीछे की ओर आ जाता है। लेकिन clinicalthermometer में ऐसा नहीं था, उसमें जब बाहर निकालोगे तो उसमें क्या होता है, फ्लो बैक नहीं होता, आपको जर्क करना पड़ता है, सेक करना पड़ता है, तब जाकर वो पीछे आता है, ठीक है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता, इसमें ऑटोमेटिक पीछे आ जाता है। एक किंक होता है जो कि हल्का सा मुड़ा हुआ रहता है clinicalthermometer में, उसके कारण उसको क्या करता है, रोक देता है मरकरी को पीछे आने से, इसीलिए हम उसमें आराम से मेज़र कर सकते हैं। अगर इसमें आपको मेज़र करना होगा तो कोई भी ऑब्जेक्ट में, जैसे यहाँ पे पानी में डाला हुआ है तो ये बढ़ा तो आप यहीं पे मेज़र कर लो, लेकिन clinicalthermometer में हम लोग बाहर निकालने के बाद मेज़र करते हैं कितना बॉडी का टेम्परेचर। इसमें बाहर निकालोगे तो एग्जैक्ट टेम्परेचर आपको नहीं दे पाएगा क्योंकि फ्लो बैक हो जाता है इसके वजह से। इसमें भी सेम यहाँ पे आप देखोगे कि बल्ब होता है जिसमें मरकरी कंटेन किए हुए रहते हैं, ठीक है, और वही मरकरी एक्सपेंड करता है जब उसमें हम लोग हीट देते हैं तब जाकर एक्सपेंड करता है, फिर कॉन्ट्रैक्ट होगा जब उसको कोल्ड दिया जाएगा तो इस तरीक़ा से, ठीक है। तो दोनों चीज़ यहाँ पे होता है और इस तरीक़ा से हम लोग इसको मेज़र कर सकते हैं। I hope कि आपको समझ में आया होगा। ट्रांसफ़र ऑफ हीट के बारे में हम लोग नेक्स्ट पार्ट में इसको पढ़ेंगे। अगर किसी भी तरह से कुछ नहीं समझ में आ रहा होगा तो आप एक बार कमेंट करके बता सकते हैं। Okay, bye, take.